तो पिछले पार्ट में हम पढ़े कि कोल का जो सरदार है वह कहता है कि ज़मीन का दाम जो है वो हज़ार रुपये है, यानी दिन भर जितना पैदल चलेगा उतनी ज़मीन उसे मिल जाएगी, वो उसका दाम मूल्य रहेगा सिर्फ हज़ार रुपये। पर एक शर्त रखते हैं कि जहाँ से तुम चलना शुरू करोगे सूर्यास्त के पहले क्या है उसी ज़मीन मतलब उसी जगह पर तुम्हें वापस लौट कर आना है। तो दीना काफ़ी खुश होता है, उसे रात भर नींद नहीं आती। वह सोचता है बाप रे, हज़ार रुपये में तो कम से कम मैं साठ किलोमीटर चल ही लूँगा, साठ किलोमीटर ज़मीन मेरी हो जाएगी, वहाँ पर जो उर्वर ज़मीन है उसमें खेती करूँगा, दूसरा जो ज़मीन है वह बेच डालेगा, कुछ वह मवेशी पाल लेगा, जानवर पाल लेगा, कुछ बटाई में दे देगा। तो इस तरह की कल्पना करते करते क्या है, रात बीत जाती है। फिर आगे देखो पढ़ेंगे पेज नंबर 113। सुबह होते ही दीना जाग गया, उसने अपने साथी को जगाया, फिर वे दोनों कोल के पास पहुंच गए। फिर क्या करते हैं, सब क्या है सुबह सुबह कोल सरदार के पास पहुंच जाते हैं। दीना ने कोलों से कहा, सूरज निकल आया है, अब हमें चल देना चाहिए, सूरज उदय हो गया है, चलो चलो अभी हमें चलना चाहिए। कोलों ने दीना को चाय पीने के लिए कहा, कहा कि भाई चाय नाश्ता तो कर लो, मगर दीना कहता सोचता है कि नहीं, समय बर्बाद नहीं करेगा, देर नहीं लगानी चाहिए। इसी ख्याल से दीना ने चाय पीने से इनकार कर दिया। इतने में सरदार भी वहां आ गया। सब टेकड़ी की ओर बढ़े। तो उसके बाद सब क्या है, ऊंचे स्थान की ओर बढ़ते हैं, ऊंची जो ज़मीन है वहां से पैदल चलना शुरू करना था। सरदार ने दूर दूर तक फैली ज़मीन की ओर इशारा करके कहा, जहाँ तक तुम्हारी निगाह पहुँच रही है, तो तुम्हारी नज़र जहाँ तक जा रही है वो सब क्या है, हमारी ज़मीन है, इसमें से जितना चाहो ले लो। तो जितनी ज़मीन दिख रही है सब हमारी है, तुम्हें जितना चाहे तुम ले सकते हो। ज़मीन देखकर दीना की आंखें चमकने लगी। तो ज़मीन देखकर क्या दीमा दीना जो है उसकी आंखें चमकने लगती है। सरदार ने सिर की टोपी उतारकर ज़मीन पर रख दी और कहा, यह निशाना है। तो टोपी रखते हुए क्या कहते हैं कि यह निशाना है, यहाँ से चलकर सूर्य डूबने के पहले तुम्हें वहीं वापस आना है। ठीक है, यहीं से चलना आरंभ करोगे और सूर्य जब डूबने लगेगा उसके पहले तुम्हें क्या है, यहाँ वापस लौटना है। दीना ने सिर हिलाया, कहा ठीक है। रुपए सरदार की टोपी में रख दिए गए। अब क्या करते हैं, रुपए जो है सरदार की टोपी में रख देते हैं और स्वयं रोटी, पानी और फावड़ा लेकर चलने को तैयार हो गए। उसके बाद क्या करते हैं, सब क्या है, मतलब दीना जो है रोटी लेता है, खान भोजन लेता है, पानी लेता है, फावड़ा लेता है और चलना शुरू कर देता है। उसने एक नज़र चारों तरफ़ दौड़ाई। हर तरफ़ उसे अच्छी ज़मीन दिखाई पड़ रही थी। वो सोच रहा था किस तरफ़ जाए, मगर सारी ज़मीन जो है काफ़ी उपजाऊ दिख रही थी। उसने पूर्व की ओर जाने का निश्चय किया। सोचता नहीं, मैं पूर्व दिशा की ओर चलूँगा। दीना ने लंबे लंबे कदम बढ़ाने आरंभ कर दिए। तो वो क्या करता है, लंबे लंबे कदम जल्दी जल्दी चलता है कि ज़्यादा ज़मीन मिलेगी। एक हज़ार मीटर चलने पर उसने फावड़े से फिर निशाना लगाने के लिए देखो हज़ार मीटर गया, फिर वहाँ से फावड़े से गड्ढा किया और वहाँ पर क्या करता है ऊँची ऊँची घास वहाँ पर बो देता है, चिन्ह दे देता है। अब उसके बदन में फुर्ती आ गई, काफ़ी खुश था, जोश था। तेज चाल से चलते हुए उसने दूसरा गड्ढा किया, आगे फिर चलता गया और फिर से वह क्या करता है, गड्ढा करता है। अब सूरज की गर्मी बढ़ने लगी, उसे भूख महसूस होने लगी। अब तेज गर्मी भी थी, उसे भूख लगने लगी। उसने सोचा एक पहर बीत गया है, एक पहर बीत गया, अभी भी क्या है आ, वक्त है, खाना पानी क्या है, कुछ खाना पीना खा लेना चाहिए, उसे लगता है खा लेना चाहिए। लेकिन तभी मन ही मन में ख्याल आया, अभी तो तीन पहर बाकी है भाई, अभी एक ही पहर गया, तीन पहर बाकी है, बाद में खा लेंगे, खाने के लिए रुकेंगे तो समय बर्बाद हो जाएगा, इतनी अच्छी जो ज़मीन है हाथ से चला जाएगा, तो चला जाना याना मूर्खता होगी। अब उसने जूते भी उतार दिए, अब तेज चलने लगा, अब पैदल चलने लगा और तेजी से आगे बढ़ने लगा। उसका शरीर पसीने से लथपथ हो गया। तो क्या है, तेज चल रहा था, उसका शरीर जो है पसीना पसीना हो गया। प्यास के मारे उसका बुरा हाल था, तो काफ़ी प्यास भी लगी थी, तेज चल रहा था। थोड़ा ठहर कर उसने पानी पिया और बाईं ओर बढ़ने लगा, लेकिन उसके कदम भारी हो रहे थे। अभी देखो बहुत चलने से देखना थकावट तो आ ही जाती है, और तब वह क्या करता है, बैठ गया। मन हो रहा था कि थोड़ा आराम कर ले, लेकिन कहीं नींद ना आ जाए। मन तो कर रहा था बैठ जाए, मगर डर रहा था कहीं नींद ना आ जाए, इस वजह से लेट नहीं सका, इसलिए वह लेटता भी नहीं है। उसने खाना खाया, पानी पिया तो थोड़ी राहत महसूस हुई। भोजन करता है और फिर क्या है, पानी पीता है, तब उसको थोड़ा राहत महसूस होती है। वह फिर से उठ खड़ा हुआ और आगे बढ़ने लगा। फिर उठता है और आगे बढ़ने लगता है। दो तीन किलोमीटर आगे गया होगा कि सूरज नीचे होता दिखाई पड़ने लगा। थोड़ा आगे गया तो क्या देखता है, सूरज डूबने लगा था। दीना ने वापस लौटने का निश्चय किया। अब क्या है, वह सोचता नहीं मुझे वापस लौटना चाहिए। वह लंबे लंबे कदम बढ़ाकर, लंबे लंबे पांव करके क्या है, लौटने लगता है।
उसे एक एक कदम भारी पड़ रहा था। अब तो काफ़ी थक गया था। टांगे जवाब दे रही थी, उसे चला नहीं जा रहा था। उसके पैर जगह जगह छिल गए थे। पैर भी क्या है, छिल गए थे। उसका मन आराम करने को हो रहा था। अब तो क्या है, उसका मन भी कर रहा था कि थोड़ा आराम करे, लेकिन यह संभव नहीं था। उसे किसी तरह सूरज ढलने से पहले पहुँचना था। अगर रुक गया तो सूरज ढल जाएगा और उसे क्या है, सूरज ढलने के पहले वहाँ पहुँचना था। वह पूरे दम के साथ आगे बढ़ रहा था। उसने कमीज उतार कर फेंक दी। वह क्या करता, कमीज उतारता है, फेंक देता है। अगर सूरज ढलने से पहले वह नहीं पहुँचा तो उसकी सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। तो उसे ऐसा लगता है अगर नहीं पहुँचा तो सारी मेहनत बर्बाद हो जाएगा, दिन भर का जो परिश्रम है और सारी रकम जो है वह भी जब्त हो जाएगी। यह विचार आते ही वह डरकर कांपने लगा। उसकी टांगें कांप रही थी, छाती धड़क रही थी, आँखों के आगे अंधेरा छाने लगा। अब तो एकदम इतना थक गया था कि उसकी टांगें नहीं चल रही थी, आँखों के आगे क्या है, अंधेरा छा गया। सूरज प्रतिक्षण ढलता जा रहा था। वह हिम्मत जुटाकर सामने भागने लगा। अब क्या है, वह बहुत हिम्मत जुटाता है और भागने लगता है, क्योंकि अभी उसे पहुँचना ही है, नहीं तो सूरज ढल जाएगा। उस कोलों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। अब क्या है, उसे कोल लोगों की आवाज़ सुनाई दी कि जोर जोर से आवाज़ लगाकर बुला रहे थे। दीना सोच रहा था। अब क्या है, दीना सोचने लगा, अगर समय पर ना पहुँचा तो लोग हंसेंगे, अगर नहीं पहुँचता तो क्या है, लोग हंसने शुरू करेंगे। सूरज धरती से लगा जा रहा था, एकदम डूब रहा था। अब डूबा तब डूबा, बस डूबने ही वाला था। उसे ज़मीन पर रखी टोपी दिखाई पड़ने लगी। अब तो क्या, ज़मीन पर जो टोपी रखी हुई थी ना, वह उसे नजर आने लगी। कोल और सरदार सभी उसे बुला रहे थे, तभी सूरज डूब गया। बस कोल सरदार बुला रहे थे, तभी क्या होता है, सूरज डूब गया और अंधेरा हो गया। ओहो, सारी मेहनत बेकार हो गई। उसे लगता सारी मेहनत क्या हो गई, बेकार हो गई। दीना के मुँह से चीख निकल गई, हाय मेरी सारी ज़मीन चल गई। ऐसा ही चीख निकला। कोल जो है वे अब भी उसे बुला रहे थे। दीना ने सोचा, कोल ऊंचाई पर खड़े हैं, उन्हें सूरज अब भी दिखाई दे रहा होगा। तो उसे क्या लगा कि कोल लोगों को शायद सूरज दिखाई दे रहा होगा, बस मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। उसने पूरी ताकत लगाई, लंबा कदम बढ़ाकर टोपी छू ली। बहुत मुश्किल से लंबा कदम बढ़ाकर वह क्या करता है, टोपी छू लेता है और मुँह के बल जाकर गिर पड़ा।
वह खूब रही, वाह खूब रही, सरदार चिल्लाया। सरदार बोलते, वाह वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, वाह तुमने kitni zameen ले ली, तो तुमने कितना ज़मीन ले ली। दीना का साथी दौड़ कर आया। अब दीना का साथी जो है वह दौड़ कर आता है। उसने दीना को उठाना चाहा, वहां पर वो जो धम से गिरा तो गिर गया, बस वही उसकी आखिरी सांस थी। तो दीना का साथी उसको उठाने की कोशिश करता है, पर वह तो मर चुका था। कोल लोग सब हंसने लगे। दीना के साथी ने फावड़ा उठाया, उसके लिए कब्र खोदी। तो दीना का साथी क्या करता है, वहीं पर क्या है उसके लिए गड्ढा खोदता है कब्र के लिए। कुल दो मीटर जगह काफी थी। तो उसके कब्र के लिए kitni जगह खोदी गई थी? दो मीटर। सरदार के मुंह से निकला, बस Aakhir kitni zameen, तो आखिर उसको kitni zameen मिली? आखिर उसको सिर्फ दो मीटर ज़मीन उसको दफनाने के लिए मिली। आशा करती कहानी आपको समझ में आया होगा। इससे संबंधित प्रश्नोत्तर मैं आपको पीडीएफ के माध्यम से भेज दूंगी। धन्यवाद।